गुड मॉर्णिं स्टुडंट कैसे हैं सब लोग देखो यहां पर मैं जो फिजीस का जो आयम्पिक गुड मैं जा रहा था आज वह खतम हो चुके हैं इसके बाद में बच्चों हम लोग बायो और मैट्स के इन दोनों की भी चाप्टर वाइज में इंपॉर्टन कोश्शन अप्लोड करने वाला हूं आज हम लोग बात करने यह ले लाश्ट चाप्टर जो फिजीस का एक कर्मे ज्यादा धन देना आपको जो questions आपको बोल रहा हूं इसको ज्यादा से ज्यादा practice करके देखना है वही question maximum आएंगे अगर आपको बहुत ज्यादा मार्ग चाहिए अब आप 90 या 95 चाहते हो तो बाकी वाले questions करना है तो बच्चों हम लोग यहाँ पर सबसे पहले questions and what is the communication system इसकी block diagram निकानना मद बुलिये बच्चो block diagram important questions, block diagram की उपर यह IMP questions है बच्चो most IMP questions लहां नगातना बच्चो विसके बादे what is the transducer and carrier growth transducer किसको बोलते है पर carrier growth simple simple बच्चो इस define में अच्छी तरसे define करना है define है Chinese किसको बोलते है, massive signal, analog signal, digital signal, dimension किसको बोलते है, amplification, range, repeater and modulation टेड़ विल्स इतने define अच्छी तरह से पढ़ने रहा है bandwidth signal यह question most important question बच्चो आपके लिए इसको अच्छी तरह से करना है उसके बाद में air, FM, NPM इसको भी most important question में ना लोगा बच्चो what is the atmosphere and x-limited, space, groundwater and sky propagation इसको पर question बच्चो यह चार question जो ब्लॉग राइग्राउंपर इसमें जादा की question सवाल आके रहता है ज्यादा से जाबर इस question को करने या air, FM, RPM मतलब amplitude modulation, frequency modulation and phase modulation इसको अच्छी तरह से बनाना है बच्चो तो यह question हो सके उतना अच्छे तरह से करने की कोशिश करो यह important question बच्चो यह chapter में इसके आलवा दुसरा कुछ भी नहीं आएगा 100% शुहरी टे बता रहा बच्चो तो पढ़ाई करते रहे best life and thanks for watching this video